Hello friends, Denil classes में आपका स्वागत है। आज 29 मई 2022 राजस्थान का करंट अफेयर हम देखकर चलेंगे, जो सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है। इसकी पीडीएफ आपको Denil Classes के टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, आप इसे वहां से और अच्छे से कर सकते हैं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला प्रश्न, प्रदेश का पहला दृष्टिबाधित बालिका शिक्षण संस्थान का शुभारंभ कहाँ किया गया? इसका सही उत्तर है option D, Jaipur. Extra fact भी देख के चलेंगे, साथ ही साथ इनसे भी एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं, तो आप इन पे भी ध्यान दीजिएगा। खाद्य आपूर्ति मंत्री प्रताप सिंह खाचरियावास ने जयपुर जिले में प्रथम दृष्टिबाधित विद्यालय दिव्य ज्योति बालिका शिक्षण संस्थान एवं पुनर्वास केंद्र का उद्घाटन किया। अगला प्रश्न, प्रदेश की वर्तमान में लेपर्ड सफारी कहाँ संचालित है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी। आमागढ़, जयपुर, झालाना। झालाना तथा नाहरगढ़ के बाद मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने 22 मई जैव विविधता दिवस पर आमागढ़ में लेपर्ड सफारी का वर्चुअल उद्घाटन किया। प्रदेश की पहली लेपर्ड सफारी झालाना जयपुर में स्थित है। देखिए दोस्तों, एक्स्ट्रा फैक्ट्स भी बहुत ज़रूरी हैं, इसलिए आप इन पर भी ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न, पचपदरा पेट्रोलियम रिफाइनरी के निर्माण में राजस्थान एवं एचपीसीएल का वित्तीय अनुपात है। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, चौहत्तर अनुपात छब्बीस। राजस्थान की 26, एचपीसीएल की चौहत्तर। Important facts, Hindustan petroleum corporation limited द्वारा राजस्थान रिफाइनरीज लिमिटेड के साथ एक संयुक्त उद्यम में पचपदरा में पेट्रोलियम रिफाइनरी के निर्माण किया जा रहा है। स्थान पचपदरा, बाड़मेर, राजस्थान। परियोजना की कुल लागत तैंतालीस हजार एक सौ उनतीस करोड़ रुपए है। अभियांत्रिकी समापन का लक्ष्य चार वर्ष है। रिफाइनरी की क्षमता 9 एम एम टी पी ए है। ऐसे ही दोस्तों सारे एक्स्ट्रा फैक्ट्स देखते हुए चलेंगे, आप उन पर भी ध्यान दीजिए, एग्जाम में इनसे भी क्वेश्चन बनते हैं। तो हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में राजस्थान सरकार ने किस नहर पर स्काडा प्रणाली स्थापित की है? इसका सही उत्तर है गंग नहर, ऑप्शन डी, गंग नहर। राज्य सरकार द्वारा गंग नहर में स्काडा सिस्टम लगाया जाएगा। इससे इंटरनेट के जरिए नहर से संबंधित आंकड़े मोबाइल पर देखे जा सकते हैं। अगला प्रश्न, राजस्थान के किस वीर क्रांतिकारी का 24 मई को जन्म दिवस व पुण्यतिथि मनाई जाती है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, प्रताप सिंह बारहट। प्रताप सिंह बारहट जन्म 24 मई अठारह सौ तिरानवे उदयपुर में हुआ था और मृत्यु 24 मई 1918 को।
बरेली जेल में चार्ल्स क्विलेंड ने इन्हें घोर यातनाएं दी और कहा, तुम्हारी माँ रोती है। तो इस वीर ने जवाब दिया, मैं अपनी माँ को चुप कराने के लिए हजारों माओं को नहीं रुला सकता और किसी भी साथी का नाम नहीं बताया। अगला प्रश्न है, राजीव गांधी जल संचय योजना द्वितीय चरण के लिए प्रस्तावित के बारे में सत्य कथन बताइए। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी। तो पहला ऑप्शन है, आगामी दो वर्षों में 2600 करोड़ रुपए की लागत, सही है। सेकंड ऑप्शन है, तीन सौ बावन पंचायत समितियां शामिल है इसमें, ये भी सही है। और इसका थर्ड ऑप्शन है, लगभग 4500 गांव में 20 लाख हेक्टेयर भूमि में जल संग्रहण व संरक्षण संबंधी कार्रवाई की जाएगी। तो इसके सारे ऑप्शन सही हैं, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा डी। नाथ द्वारा राजसमंद में पशुपालक प्रशिक्षण संस्थान खोला जाएगा तथा देवली टोंक में कृषि विज्ञान केंद्र खोला जाएगा। हमारा अगला प्रश्न, सातवां प्रश्न, आर्थिक सर्वे 2020-21 के अनुसार राजस्थान में आर्थिक वृद्धि दर रही है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, 6.61%। प्रचलित कीमतों पर आर्थिक इकोनॉमिक ग्रोथ 4.11% तथा स्थिर कीमतों पर 6.61%। राज्य में गत वर्ष 2019 और 20 में 5.03% की बजाय 20-21 में आर्थिक वृद्धि दर में गिरावट दर्ज हुई है। हमारा अगला प्रश्न, आठवां प्रश्न, सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 120 में राजस्थान के गेंदबाज रवि बिश्नोई ने किस टीम के खिलाफ हैट्रिक लगाई है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, आंध्र प्रदेश। राहुल चौधरी और ऋतुराज सिंह के बाद रवि बिश्नोई राजस्थान के तीसरे गेंदबाज हो गए जिन्होंने हैट्रिक लगाई है। उन्होंने सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 20 में वडोदरा में आंध्र प्रदेश के खिलाफ हैट्रिक लगाकर राजस्थान को जीत दिलाए। हम सभी प्रश्नों के एक्स्ट्रा फैक्ट देखते हुए चल रहे हैं, तो आप इन्हें भी ध्यान से देखिए, इनसे भी एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। हमारा अगला प्रश्न, बांग्लादेश में आयोजित होने वाले साउथ एशियन बास्केटबॉल चैंपियनशिप में भारतीय टीम में राजस्थान के किस खिलाड़ी का चयन हुआ? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, पीयूष मीणा। राजस्थान के पीयूष मीणा को बांग्लादेश में आयोजित होने वाले साउथ एशियन बास्केटबॉल चैंपियनशिप में भारतीय टीम में शामिल किया गया है। राजस्थान बास्केटबॉल के अध्यक्ष अजीत सिंह राठौड़ हैं। बास्केटबॉल को राज्य खेल का दर्जा 1948 में दिया गया।
अगला प्रश्न, राजस्थान का कौन सा निकाय कचरा मुक्त स्टार सिटी बन गया है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, डूंगरपुर। डूंगरपुर एकमात्र कचरा मुक्त स्टार सिटी बन गया है। इसके लिए डूंगरपुर निकाय को स्वच्छता सर्वेक्षण 2020 में दो अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। अगला प्रश्न, कपूर चंद्र कुली स्मृति श्रीफल पत्रकारिता पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, अभिषेक तिवारी। राजस्थान पत्रिका के अभिषेक तिवारी को कपूर चंद्र कुलिस स्मृति श्रीफल पत्रकारिता पुरस्कार प्रदान किया गया। बारहवां श्रीफल पत्रकारिता समारोह है 2020-21 का आयोजन डूंगरपुर के भीलवाड़ा स्थित शांतिनाथ दिगंबर जैन मंदिर में संपन्न हुआ। अगला प्रश्न, राजस्थान सरकार द्वारा किस झील के प्रबंधन एजेंसी के गठन को स्वीकृति दे दी है? इसका सही ऑप्शन, इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, सांभर। सांभर झील की सुरक्षा, संरक्षण और सर्वांगीण विकास के लिए पर्यावरण विभाग के प्रस्ताव पर सांभर झील प्रबंधन हेतु गठित स्टैंडिंग कमेटी के अनुमोदन उपरांत सांभर लेक मैनेजमेंट एजेंसी के गठन की अनुमति मुख्यमंत्री द्वारा प्रदान की गई। इसके अध्यक्ष वन व पर्यावरण मंत्री और मुख्य सचिव है। अगला प्रश्न, हाल ही में किस अभ्यारण्य में wild life management and desert ecosystem training institute का उद्घाटन वन व पर्यावरण मंत्री के द्वारा किया गया है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, ताल छापर। वन विभाग के अग्रिम पंक्ति के कार्मिकों को मरुस्थलीय क्षेत्रों की वानिकी, वन्यजीव संरक्षण के साथ साथ इससे संबंधित ज्ञानवर्धक और प्रशिक्षण देने के लिए ताल छापर में wild life management and desert ecosystem training start का उद्घाटन व मंत्री सुखराम विश्नोई के द्वारा किया गया। हमारा अगला प्रश्न, चौदहवां प्रश्न, राजस्थान की बेटी निहारिका को बिल गेट्स फाउंडेशन दोबारा सम्मानित किया गया, इनका संबंध किस जिले से है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, जयपुर जिले से। सिविल इंजीनियरिंग में जयपुर की निहारिका को बिल गेट्स फाउंडेशन के द्वारा सम्मानित किया गया। उन्हें यह सम्मान मानव अपशिष्टों में कृषि अपशिष्ट मिलकर उत्तम ऊर्जा का संश्लेषण, अनुसंधान और अन्वेषण कार्य के लिए दिया गया है। अगला प्रश्न, मतदान के जरिए शराबबंदी करने वाली बरार ग्राम पंचायत का संबंध किस जिले से है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, राजसमंद जिले से। राजसमंद जिले के भीम उपखंड के बरार के ग्रामीणों ने मतदान के जरिए शराब की बिक्री पर पाबंदी की मोहर लगा दी।
अगला प्रश्न, राजस्थान में किस फसल को उकठा रोग के कारण उत्पादन में गिरावट दर्ज की गई? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, जीरा। राजस्थान और गुजरात में उकठा रोग की वजह से जीरे की हजारों हेक्टेयर फसल बर्बाद हो गई है। अगला प्रश्न, हाल ही में राज्य सरकार ने डीबीटी सलाहकार बोर्ड के गठन को मंजूरी दी है, इसके चेयरमैन होंगे। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, मुख्य सचिव। मुख्यमंत्री द्वारा देश में सीएसएस की विभिन्न विभागों द्वारा संचालित प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण से संबंधित योजनाओं के प्रभावी क्रियान्वयन की मॉनिटरिंग में मूल्यांकन के लिए डीबी सलाहकार बोर्ड के गठन को मंजूरी दी है। तो आज 29 मई के लिए हमने 17 क्वेश्चन देखे हैं राजस्थान करंट अफेयर के। सारे क्वेश्चन मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं जो आपके सभी एग्जाम्स के लिए इम्पोर्टेंट रहेंगे। तो आप इन्हें अच्छे से देख कर चलें, अच्छे से तैयार करें और इनकी पीडीएफ आपको Denil Classes के टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, वहां से आप इसे और अच्छे से कर सकते हैं। Thank you.